कारिक्रम में शोताओं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज इस कारिक्रम में हमारे महमान है शहर के जाने माने सर्जिकल गैस्ट्रोएंटरोजिस्ट डॉक्टर मुकेश कुमार गुपता और आज आपसे बातचीत का विशे रहेगा पेट के रोग, कारण, लक्षन और उपचार डॉक्टर मुकेश कुमार गुपता आपका कारिक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है बहुत-बहुत धन्यबाद बारती जी डॉक्टर मुगिश कुमार गुपता हमारे शोदाओं के मन में ये प्रशने जरूर उठता होगा कि जब हम गैस्ट्रो एंटरलोजिस्ट के बात करते हैं तो गैस्ट्रो के अंतरगत शरीर के कौन-कौन से अंग शामिल है अगर हम देखें तो जो हमारा खाने से सुरू होता है जैसे औरल कैप्टी इसके खाने की नली अमासे इस्टमक इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आते हैं बड़ी आते हैं लार्ज इंटेस्टाइन इसके अलाबा लिवर, पैंक्रियाज, गॉल बिलेडर, तिल्ली, इस्प्लीन, इस समॉम में होने वाली सारी बीमारियां इसके अंतर गताती हैं। चाय पेट के अंदर एसिट बनने लगे, चाय पेट के अंदर अलसर हो जाए या कोई आतों में ब्लॉकेज भी हो। तो जो आंगे जाने वाला खाना या एसिट है वो रुख जाता है। तो इससे क्या होता है कि वो एसिड बापस उपर आने लगता है। इसको हम जी में चल नहीं आए तो जैसे खाना बापस गले में उपर आना, एसिड उपर आना, ये इसके लख्षण होते हैं। जी, तो ये हम कह सकते हैं कि सुनने बे तो बहुत सामान निसी बात है, लेकिन ये किसी गंभी रोक का भी लख्षण हो सकते हैं। तो इसको इतने हलके में नहीं किसानी बनी हुई है, और अगर 24-48 गंटे में अगर आपको ठीक नहीं लग रहा है, तो आप एक डॉक्टर से कंसल्ट करके इसका कारण जानने की कुसिस होनी चाहिए। आपने 24-48 गंटे की बात लिए, हम जानना चाहते हैं कि तुरंत यदी राहत चाहिए, तो क्या कुछ हम घर में ऐसा कुछ कर सकते हैं? अगर ऐसी कंडिशन लग रही है, और पेड में बहुत ज़्यादा दर्द नहीं है, और आपको गैस्टिक जैसा लगता है, तो उस समय आपको एक तो खाने में हलका लीजे, बहुत ओईली, स्पाइसी बगेरा बिलकुल नहीं लें, इसके अलावा आपको मिर्ज मसाले वाली चीजां का अवाइड करना है, खाना आपका तरल होना चाहिए, और मिर्ज मसाला नहीं होना चाहिए, डॉक्स अब ऐसीडिटी की बात आई, आम तोर पर ये भारती ये लोग चर्चा करते हैं, और खास तोर से यदि कहीं पार्टीज में वो जाते हैं उसके बाद तो ज़रूर कहते हैं कि एसीडिटी हो रही है, ये क्या है एसीडिटी अगर हम इसको व्यग्यानिक भाशा में समझें, एसीडिटी का मनलब होता है जब हमारा अमासे नॉर्मली एसिड बनाता है, लेकिन जब एसिड फॉर्मेशन अमासे में होना या बापस acid उपर आना होता है तो अगर कोई बहुत ज़पाइदा मेची मसाला या पार्टी में जाते हैं या या alcohol का save-un करते हैं या smoking का save-un करते हैं तो ऐसी condition में acid formation जादा हो जाता है और ulcer formation हो जाता है तो मरीज को gastric या acidity होने लगती है डगसब हमने अक्सर देखा है कि लोग धूमरपान करते हैं और उनको लगता है कि धूमरपान से उनको काफी राहत है और उससे उनका डाइजेशन भी ठीक रहता है तो ये किस तरह की बात है इसके बारे में क्या गेंगे आप ये देखे ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है भरती जी और मुझे अक्सर बताते हैं कि मुझे स्मोकिंग करने से या एलकॉल से मेरा पेट साफ हो जाता है ये सत नहीं है ये बैसिकली क्या है स्मोकिंग हमारा एक तो एसिट फॉर्मेशन जादा करता है और कभी कभी आतों कि मोस की गती बढ़ जाती है इसलिए पेट साफ हो जाता है लेकिन इसके इतने सारे नुकसान है कैंसर का बन जाना अलसर का हो जाना पेट के अला-ला कैंसर डेफलप हो सकते है पैंकटाइटिस हो सकती है तो ये एक मिस नॉमार मलब गलत धारडा है कि स्मोकिंग या अलकॉल से पेट साफ हो जाता है ये बीमारियों का बढ़ाने का एक बहुत बड़ा काराड है जैसे एसे हर्ट बर्न भी कहते है डॉक साब ये थोड़ा सा अलग है कैसे बिलकुल आपने ठीक हर्ट बर्न और एसेटिटी में अंतर ये होता है नॉर्मली हमारा जो एसिड र इस से क्या होता है कि खाना एक तरफ जाता है और नीचे से एसिड ऊपर आने के लिए वो रोकता है इसको हम ऐसा समाज सकते हैं कि एक दरबाजा है दरबाजा का खुलने का रास्ता केवल एक तरफ है वो बापिस उर्टी दिसा में नहीं खुल सकता तो जब एसिड जो बाल को यह कहते सुनाएं कि आज मुग का जो स्वाद है वो बहुत कड़वा कड़वा है यह क्यों हो जाता है मुग का स्वाद कड़वा कई बज़ा से हो सकता है जैसे अगर आप कोई दबा ले रहे हैं तो उन दबा की बज़ा से हो सकता है पेट में अगर किसी तरह का भी पैटलिक वो हो तो उसकी वज़े से भी ये टेस्ट आपका बिटर हो सकता है डॉक्स अब जब अमाशे का अलसर जैसी बात हम करते हैं तो आम व्यक्ति घबरा जाता है तो बताएं कि ये अलसर क्या है और इसका इलाज क्या है अमाशे में अलसर बहुत दी कॉमन सी बिमारी है और अगर हम इसका काराण देखें तो ज़्यादा तर ये एक तो खाने की बज़े से जिसमें अगर बहुत ऑईली स्पाइसील है इस्मोकिंग अगर ज़्यादा हो एलकॉल का बिसे हो कभी कभी इन्फेक्शन की वैसे होता है एक बैक्टिरिया होता है जिसको हम हैलिको वैक करा लें और अगर ये अलसर पाये जाता है तो अगर बहुत सिंपल मेडिसन चलते हिए आज की तारेक में मेडिसन इतनी इतनी सिंपल और अवेलेबल हैं तो ये जितने अलसर वो सारे ठीक हो जाते है The doctor gupta پेट के रोग कई सारे और रोगों का कारण बन सकते है तो वो कौन प्रोटीन बनती है वो हमारे पेट द्वारा ही बनती है। अगर सपोज हमारा लिवर डैमेज होता है तो उससे हमारे लंक्स पर ऐफेक्ट हो सकता है। वारे अलग और उरगन पे इफेक्ट डालता है. डॉक्टर गुपता, हम अमाशे के अलसर की बात कर रहे हैं थे, पैप्टिक अलसर कैसे अलग है? पैप्टिक अलसर, अगर हम कोई भी ऐसे फॉर्मिस एसिट की वाइस से, हमाशे के अंदर भी अलसर हो सकता है, डॉन्नम के अंदर अब भी अलसर हो सकता है, उसको हम पैप्टिक अलसर कहते हैं. हमाशे एक औरगन है, और पैप्टिक एक एसे डिटी की वज़े से, अगर अलालग पार्ट में भी अलसर हों, तो उसको पैप्टिक अलसर हो. तो क्या इसके लिए कोई बैक्टिरिया जिम्मेदार है आम तोर पर लोग जानते हैं कि हेलिकोवेक्टर इसके लिए जिम्मेदार होता है ज्यादा तर लोगों में देखें तो हेलिकोवेक्टर पाइलोरी जो बैक्टिरिया होता है वो भी इसके लिए बहुत जिम्बेदार होता है तो इसके बचाओ की क्या तरीके हैं? इसमें एक एंटिबाइल का कोर्स होता है नौर्मली 10-14 दिन के लिए दिया जाता है तो 90% लोगों में यह बैक्टिरिया खतम हो जाता है और यह ठीक हो जाता है डॉक्टर मुकेश गुपता आपको एक जाने माने सरजन के रूप में जाना जाता है पेट की कैंसर आम तोर पर बहुत ज्यादा सुनने को मिल रहे हैं तो पेट का कैंसर क्या है और कैसे इसको हम पहचान सकते हैं आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया मुझे बड़ी प्रसन्यता होती है आज हम यानि मेडिकल साइस ने तरक्की कर लिया कि इन बीमारियां को बहुत जल्दी पकड़ा जाता है और इन बीमारियां को पहले कहा जाता था कि क्योर नहीं हो सकते थे अब ये क्योरेवल स्टेज में यानि पूरी तरह से सरीर से खतम हो जाती है पेट के कैंसर की अगर हम बात करें तो मैंने जैसे ओर्गन बताया तो खाने की नली में अगर कोई कैंसर है तो आपको खाना अगर निगलने में दिक्कत हो रही हो और इसके अलावा अगर खाना खाने के बाद पेट में बापस उल्टी होना शुरू हो जाए सुबह का खाना साम को उल्टी होने लगे आपको लगातार पीलिया बिना दर्द के पीलिया बढ़ता जा रहा हो भूक लगना कम हो जाए बजन कम होने लगे इसके अलावा अगर लेटीन में बलड आने लगे तो अगर ये सारी समझ्या हैं तो इसमें आपको कैंसर के लच्छा हो सकते हैं अगर कैंसर के लच्छा अगर आपको लगते हैं तो अगर खाने की नली और अमासे हैं में endoscopy से हमें पता लगा लिया जाता है बाकी cancer हमें CT scan से पता चल जाते हैं एक वार अगर हमें cancer का पता चल जाता है तो उसका इलाज होने से अगर यह सुरुआत वाली stage में होते हैं तो operation करके या दवाईयों से यह ठीक हो जाते हैं आम तोर पर लोग ये कहते हैं कि एंडोस्कोपी या सिटी स्कैन है या अन्य जांचे बहुत महेंगी होती हैं डॉक्टर अनावश्य ग्रूप से करवाते हैं तो क्या कहना चाहते हैं ऐसे मरीजों से ऐसे रोगियों से देगे एक तो अगर आप महेंगे की बात करें अगर भा प्रसकोपी की बात करें या सिटी स्कैन की बात करें तो जो कॉश्ट यहां पर होती है उसे 10 गुनी कॉश्ट बाहर होती हैं दूसरा अगर हम ये बात करें कि कुछ मरीजों के पास पैसेगी अगर समझ से हैं तो सरकारी होस्पीटल में ये जांचे एवलेवल हैं तो आप उनको करा सकते हैं जरूरी यह है कि अगर आपको symptom है तो आप जितना जल्दी आप बिमारी को पकड़ पाएंगे तो आएक तो आपकी बिमारी ठीक होती है और आपके complication और जीवन दोनों ही आपके सुरचित हो जाते हैं तो जैसे आपने काया कि पेट के cancer की जाच और इसका इलाज अब संभव है इस तरह की चिकिसा सुगदाएं हमारे देश में भी है और जिदी पकड़ में आजाए प्रारम्बिक अबस्ता में तो इसका इलाज किया आजा सकता है चुकि हम पेट के रोग की बात कर रहे हैं डग साब और इसमें बहुत कुछ निर्वर करता है कि हमारी जीवन शैली है हमारा खान पान किस तरह का खान पान हमारा होना चाहिए ताकि हम इन रोगों से बचे रहें इन से बचाओ हो सके आपने बिल्कुल बहुत चाओ सकता है, यह बहुत जरूरी है कि जो हमारा जीवन कैसा होना चाहिए, हमारी लाइफ स्टाइल कैसी होनी चाहिए इसे हम इन बिमारियों को कम कर सके सबसे जरूरी पिस है कि आपकी बेलेंज डाइट होनी चाहिए मेले डाइट में फूर्ट्स आपके अच्छे से होने चाहिए वेजिटेबल्स अच्छी होने चाहिए आपका दाल रोटी सबजी जो नॉर्मल होती है उसे होनी चाहिए जंग फूर्ट को बिलकुल अवाइट करें इसके अलावा बहुत ओईली सपाइसी फूर्ट बिलकुल अवाइट करें रात में सोने से पहले एलिस्ट तीन गंटे पहले आपका रात का खाना होना चाहिए और स्मूकिंग अलकॉल का सेवन बिलकुल ना करें बियायाम आपका जीवन सेली में बिलकुल होना चाहिए आप कम से कम 45 मिनट से एक गंटे का एक्सरसाइज किसी भी फूर्म में एक्सरसाइज करें ये बहुत जरूरी है इसके अलावा योगा की प्रैक्टेस करें 15 मिनट 20 मिनट आप डेली योगा की प्रैक्टेस करें इससे आप पेट आपका काफी कंट्रॉल रहेगा मन स्वस्त रहेगा जिससे आप बहुत सारी बिमारियाओं को बहुत होने से रोक सकते हैं डॉक्टर मुकेश गुपता क्या तनाव भी हमारे डाइजेशन को हमारे पेट की समस्याओं को बढ़ा सकता है बिलकुल इस्ट्रेस तनाव हमारे सरीर को बिलकुल आफ़ेक्ट करता है विसेस करें आतों को बहुत ज़्यादा उफेक्ट करता है एसट फोर्मेसन यह ус тест करता है बहुत सारी विमारियां जैसे irritable bubble syndrome जिसको हम कहते हैं वो इसी कानल से ज़्यादा है तो तनाव हमारा बहुत कम होना चाहिए वो आतों को directly effect करता है तो डॉकेश कुमार गुपता आज आप इस कारिकरम में आए और आपने बहुत ही महतुपूर्ण जानकरी हमारे शोताओं के साजा की कि जो पेट के आम रोग हैं वो क्या है उनके लक्षन क्या है और किस तरह से हम इन रोगों से दूर रह सकते हैं इसे बचाओ कर सकते हैं आपका स्टूडियोज में आने पर बहुत बहुत आभार बहुत धन्यवाद